दोस्तों, आप चाहे जितना भी अच्छा खाना खाएँ, लेकिन अगर आपके शरीर के अंदर की गंदगी साफ नहीं हो रही है तो आपको इसका कोई फायदा नहीं मिलेगा। अगर आपके शरीर के अंदर की गंदगियां निकल जाएंगी तो आपको बहुत फायदा होगा। जैसे ही आपका शरीर साफ होता है तो आपके पाचन तंत्र काम करने लगते हैं। साथ ही ये महसूस होता है कि शरीर के अंदर पहले से ज्यादा ऊर्जा आ गई है और आपका शरीर हेल्दी होने लगता है। पर अगर आपका खाना सही ढंग से नहीं पचता है तो आपको कई सारी बीमारियां हो सकती हैं, जैसे कि अधिक मोटा होना या फिर अधिक दुबला होना। इसके अलावा भी कई सारी बीमारियां हैं जो खाना सही ढंग से न पचने की वजह से होती हैं। अगर आपके पेट के अंदर की गंदगी साफ हो जाती है तो इसका असर आपके चेहरे पर भी दिखने लगेगा। चेहरे पे निकलने वाले पिंपल्स और दाग धब्बे साफ हो जाते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने शरीर के गंदगी को कैसे दूर कर सकते हैं। साथ ही हम आपको बताएंगे एक हेल्दी सी डाइट जिसे खाकर आप अपने शरीर को तंदुरुस्त रख सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बता दें कि जब भी आप खाना खाते हैं तो उसका सही तरीका क्या होता है। दोस्तों, जब भी हम खाना खाते हैं तो खाना हमारे मुंह से पेट में जाता है और फिर छोटी आंत से होता हुआ बड़ी आंत में जाता है। उसके बाद ये वेस्ट के रूप में बाहर आ जाता है। आपको बता दें कि हमारे शरीर का पाचन तंत्र फलों को पचाने में तीन घंटे, सब्जियों को पचाने में लगभग छह घंटे और अन्य को पचाने में 18 से 20 घंटे लग जाते हैं। फल और सब्जियां तो हमारा शरीर केवल एक ही दिन में पचा लेता है, पर अनाज हम दिन में दो से तीन बार खाते हैं। इसका मतलब ये है कि अभी पहले वाला पचा नहीं कि हम दूसरी बार फिर से अनाज खा लेते हैं। ऐसे में होता यह है कि हमारा खाना पचने के बजाय सड़ना शुरू हो जाता है। अब जहाँ सड़न होगी वहाँ वायरस और कीड़े आने तो लाजमी है। ये तो हम सबने सुना है कि पेट में कीड़े हो जाते हैं। अब ऐसा भी नहीं है कि उस शख्स ने कीड़े खाए होंगे। दरअसल ये कीड़े हमारे शरीर में सड़न की वजह से पैदा होते हैं। जहाँ सड़न होगी वहाँ गैस भी रिलीज होगी, जिसे हम गैस की प्रॉब्लम कहते हैं। ना जाने हमने कितने खाने खाए होंगे जो पेट में सड़ रहा होगा। दोस्तों, जो फास्ट फूड हम बड़े ही शौक से खाते हैं उन सब में फाइबर नहीं होता है। ये हमारे पेट और आंत में अंदर जाकर चिपक जाते हैं और वहाँ सड़ते रहते हैं। दोस्तों, जो हमारे पेट में छोटी आंत होती है वो खाने को एब्जॉर्ब करके ब्लड तक भेजती है, जिससे हमारे बॉडी को ताकत मिलती है और हमारे शरीर का विकास भी होता है। अगर इसी आंत में गंदगी जमा होती है तो ये उन गंदगी को ब्लड में भेजने लगता है, जिससे ये गंदगी हमारे पूरे शरीर में सर्कुलेट होने लगता है। अब ये ब्लड की गंदगी हमारे फेस तक जाती है, जिस वजह से हमारे फेस में पिंपल्स और दाग धब्बे होने लगते हैं। वहीं जो ब्लड स्किन तक रह जाता है वो स्किन से जुड़ी बीमारियां देता है। ऐसे ही बॉडी में बीमारियों की शुरुआत होती है, जैसे कि दिल की बीमारी। जब हार्ट के नसों में ये गंदगी जमती है तो लोगों को दिल की बीमारी होती है, और जब यही गंदगी बड़ी आंत में जमने लगती है तो उससे कब्ज होता है। अगर आपने ये गंदगी साफ नहीं की तो आपको ट्यूमर हो सकता है या फिर कैंसर तक हो सकता है। दोस्तों, जैसे कि हम अपने बॉडी को रोजाना बाहर से साफ करते हैं, वैसे ही हमें अंदर से भी साफ करना चाहिए। चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आखिर आप ऐसा कैसे कर सकते हैं। इसके लिए हमें दो काम करना चाहिए। पहला तो है शरीर के अंदर जमी हुई गंदगी को बाहर निकालना और दूसरा है ऐसा खाना खाना जिससे शरीर में गंदगी ना जमे। तो दोस्तों, बात करते हैं सबसे पहला स्टेप, यानी कि शरीर की गंदगी बाहर कैसे निकालना चाहिए। ये तो हम सभी जानते हैं कि हमारी बॉडी चौबीसों घंटे काम करती है, चाहे दिन हो या रात। यहाँ तक कि जब हम सोते हैं तब भी हमारे शरीर का पाचन तंत्र चलता रहता है। दरअसल हमारे शरीर के अंदर के ऑर्गन्स खाना पचाने के बाद शरीर के अंदर की गंदगी को बाहर निकालने में लग जाते हैं। सेम वैसे ही जैसे कि हम अपना काम करने के बाद सब कुछ समेट के रख देते हैं, ठीक ऐसे ही बॉडी भी करती है।
बॉडी सफाई का काम तब तक नहीं करती है जब तक कि पेट में भोजन हो। हमारे कहने का मतलब यह है कि जब तक पेट में खाना रहेगा तो बॉडी खाने को पचाने का काम करेगी, यानी कि उस समय पेट की सफाई होना तो नामुमकिन है। इसके लिए सबसे अच्छा उपाय है फास्टिंग, जो कि अलग अलग नाम से बहुत सारे धर्मों में भी है। हम जो फास्टिंग करते हैं ये हमारे शरीर के लिए काफी अच्छा रहता है। दरअसल फास्टिंग के दौरान हम कुछ भी नहीं खाते हैं। इससे होता यह है कि हमारे ऑर्गन्स फ्री रहते हैं और वो खाना पचाने के बजाय सफाई के काम में लग जाते हैं। इसके अलावा शरीर में जो अन्य तरह की चीजें हो रही होती हैं, जैसे कि गांठ बनना, स्टोन बनना और अन्य चीजें, जब बॉडी के पास पचाने का काम नहीं होता तो वो इन सबको साफ करने में लग जाती है। आम दिनों में बॉडी साफ सफाई का काम रात के वक्त करती है, लेकिन ये काम तभी हो पाएगा जब आप जल्दी सो जाएं और रात में सोने से चार से पाँच घंटे पहले खाना खा लें। आपने अपने बड़े बुजुर्गों या फिर डॉक्टर से ये बात सुनी होगी कि रात में खाना जल्दी खा लेना चाहिए। आज मैं आपको बताऊंगा कि आखिर इसके पीछे क्या कारण है। दरअसल जब सूरज की रोशनी होती है तो हमारे बॉडी में एसिड तेज रहता है, यानी कि जब आप उस समय कुछ खाते हैं तो आपके बॉडी में मौजूद एसिड उसे पचा देगा। लेकिन जब हम सूरज ढलने के बाद खाना खाते हैं तो वो एसिड कमजोर हो जाता है। मतलब कि जब आप रात में खाना खाते हैं तो वो ठीक से नहीं पचता है, यानी जब तक सूरज है तो आपकी बॉडी बहुत अच्छी तरीके से पचाने का काम करती है। जैसे ही रात होती है तो बॉडी के अंदर बैक्टीरिया शिफ्ट शुरू होती है, जो कि बॉडी के साफ सफाई का काम करती है, यानी कि शरीर के अंदर मौजूद टॉक्सिन्स को बाहर निकालती है। ये गंदगी पसीने के जरिए बाहर आती है। जैसे ही गंदगी बाहर आती है आपके बॉडी को आराम मिलना शुरू हो जाता है। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि आपको अपनी डाइट कैसी रखनी चाहिए। वैसे डाइट की शुरुआत तो सुबह होती है। सुबह उठते ही आपको लौकी का एक गिलास जूस पीना चाहिए। उसके बाद आपको नाश्ते में कुछ फ्रूट्स खाने हैं। लेकिन यहाँ पे सावधानी की बात यह है कि कभी भी आपको जूस नहीं पीना चाहिए, क्योंकि फलों के जूस में फलों के मुकाबले केवल 60% तक ही न्यूट्रिशन होता है। इसलिए बेहतर है कि आप पूरे के पूरे फल को खाएं। वहीं रात का खाना आपको थोड़ा जल्दी खाना चाहिए और उस खाने में आपको जरा सा गुड़ जरूर लेना चाहिए।